पूजा में संकल्प कराते समय गोत्र पूछा जाता है। गोत्र क्या है, कितने प्रकार के होते हैं तथा हमें कौन सा गोत्र बोलना चाहिए? बहुत ही अच्छा प्रश्न, एक बार बाबूजी के लिए जोरदार तालियां बजाएं। देखिए, गोत्र माने होता है हमारा परिचय। हम सब ऋषियों की संतानें हैं और ऋषियों की संतान होने से वह हमारा परिचय है गोत्र कि हम कौन से ऋषि की संतान हैं। गोत्र, प्रवर, शाखा, ये सब अलग अलग होते हैं। तो संकल्प में जो गोत्र उच्चारण होता है वह है ऋषि गोत्र उच्चारण होना चाहिए। जैसे मंगल, सिंघल, बंसल, ये जो गोत्र हैं आप लोगों में, सोढ़ानी, सोमानी, तो ये जो गोत्र है ये ऋषि गोत्र नहीं है। यह तो एक तरह का आपका उपनाम बन गया। धीरे धीरे वो शाखाएं बढ़ती गई और शाखाओं के साथ साथ वो उपनाम बनते चले गए, अलग अलग कुल बनते चले गए। लेकिन हमें मूल रूप से अपना ऋषि गोत्र याद होना चाहिए कि हम कौन से ऋषि की संतान हैं। हम सब किसी न किसी ऋषि की संतान हैं, तो ऋषि का गोत्र, हमें ऋषि का नाम पता होना चाहिए। और ऋषि गोत्र, जैसे अभी किसी ने पूछा था कि महाराज जी आप पाराशर क्यों लिखने लगे, क्योंकि पाराशर हमारे जो ऋषि हैं, हम पाराशर की संतान हैं। पराशर ऋषि की संतान होने से पराशरस्य पुमानः पाराशरः, पराशर ऋषि से जो गोत्र चला वो पाराशर कहलाया। तो इसी तरह ऋषि गोत्र का ही उच्चारण संकल्प में करना चाहिए।